नमस्कार बच्चों आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस बहुत ही प्यारे से नीट PYQ के सेशन में जिसमें मैं आज आपको वेवस चैप्टर के एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक पे डिसक्रिशन करने वाला हूँ यह एक ऐसा टॉपिक है जिसमें से नीट में बहुत सारे क्वेशन्स पूछे जाते हैं तो सबसे पहले मैं एक फॉर्मुला मेप तयार करवाता हूँ आपको और उसके बाद में इस पे बेस्ट नीट में आए वे इंपोर्टेंट क्वेशन्स डिसकेशन करेंगे देखिए एक्चुली जो औरगन पाइप होते हैं कोई भी औरगन पाइप जब लिया जाता है तो यह दो प्रकार का होता है एक तो होता है Closed Organ Pipe और एक होता है Open Organ Pipe Open Organ Pipe इसको कहते है खुला Organ Pipe और Closed Organ Pipe को कहते है बंद Organ Pipe Closed Organ Pipe COP इसका famous नाम है और OOP इसका famous नाम है Open Organ Pipe Closed Organ Pipe की खास बात होती है कि इसका एक end बंद होता है और एक end खुलावा होता है तो जो खुलावा सीरा होता है वहाँ पे anti-node बनता है जिसको हम लोग परस्पंद कहते हैं और जो बन सीरा होता है वहाँ पे node बनता है जिसको हम लोग निस्पंद कहते हैं open organ pipe के जो दोनों सिरे होते हैं वो खुले वे होते हैं तो यहाँ पे fundamental frequency के लिए L is equal to lambda by 4 और यहाँ पे L is equal to lambda by 2 use होता है COP के सारे formula आपको पता होना चाहिए Closed organ pipe की fundamental frequency होती है V upon 4L और Closed organ pipe में केवल odd harmonics produce होते हैं केवल विशम सननादियां produce होती है जैसे N frequency produce होगी तो इसके बाद में 3N, इसके बाद में 5N, इसके बाद में 7N अच्छा जी यह जो होती है यह इसको हम लोग fundamental tone कहते हैं मूल स्वर यह first overtone कहलाता है पर्थम अधिस्वर यह second overtone कहलाता है और यह third overtone कहलाता है इसी तरह से open organ pipe का जो fundamental frequency होता है वो होता है V upon 2L and इसमें सारी frequencies, all harmonics produce होती है जैसे N, 2N, 3N, 4N, सारी produce होती है यह तो होती है fundamental tone मूल स्वर यह कहलाता है first overtone, पर्थम अधिस्वर second overtone, third overtone तो यह बाते हैं खास है इसमें एक resonance tube के भी questions बनते हैं जिसके मैं profiles अभी आने वाले समय में आपको बताऊँगा ठीक है, आज एक लेक्चर में जलिए questions करते हैं हम लोग a cylindrical tube open at both ends has fundamental frequency F in air यह आपका एक open tube है जो दोनों तरफ से open है इसकी जो fundamental frequency है वो F है अब आपको पता है open pipe की जो fundamental frequency होती है वो V upon 2L होती है the tube is dipped vertically in water so that half of it is in water इसको इस तरह से पानी में डूबाया जाता है इसका जो आदा हिस्सा है वो पानी में डूब जाए अगर आदा हिस्सा पानी में डूब गया तो पहले तो बचो इस पूरे में air भरी हुई थी L length में अब क्या हुआ आदा हिस्सा में ही air है केवल इस आदे हिस्से में ही air है तब fundamental frequency of air column तो air column की fundamental frequency क्या होगी तो देखो आपको पता है कि अभी एक closed organ pipe बन गया यह तो क्या था open organ pipe था दोनों तरफ से खुला था अभी बन गया आपका closed organ pipe closed organ pipe की जो fundamental frequency होती है वो होती है V upon 4L यहाँ पे L की जगे में जो नई लंबाई मिली है मेरे को L dash वो लिख दूँगा और L dash की जो value है वो L by 2 आजाएगी यह से कड़ जाएगा and V upon 2L आजाएगा V upon 2L मेरी fundamental frequency ही है so the correct answer of this question is D ओके यह जो pattern है इसके ओपर खूब सारे questions पूछे जाते हैं examinations में की आपको जिसे यह question तो ऐसा था जो 97 में आया था जिसमें आदा बर दिया था आदा खाली था किसी में 3-4 बर सकता है किसी में 1-4 बर सकता है इस टाइप से चलिए अगला question हम लोग करने चाह रहे हैं the fundamental frequency in an open pipe is equal to the third harmonic of a closed organ pipe देखो नीट 2008 का question है यह एक open organ pipe है और इस open organ pipe की fundamental frequency fundamental frequency, fundamental tone इसको हम लोग हिंदी में मूल स्वार भी कहते हैं इसकी जो value है equal to third harmonic of a closed organ pipe एक closed organ pipe के तीसरे harmonic के बराबर है if the length of the closed organ pipe is 20 cm यह जो closed organ pipe की जो length है वो 20 cm है तो length of the open organ pipe इसकी आपको length बतानी है तो देखो, मैं यह पर थुड़ा systematically लिख रहा हूँ fundamental tone of open pipe is equal to third harmonic of closed organ pipe अचा fundamental tone क्या होता बचो open pipe का V upon 2L and third harmonic of the COP third harmonic का मतलब होता है जो उसका fundamental tone है वो होता है V upon 4L third harmonic का मतलब 3 से multiply करतो V से V कट गया and इससे यह दो बार कट गया L dash की जो value है मेरे पास में वो आ गई 3L upon 2 3 by 2 of the L और L की जो value है sorry sorry मेरेको L dash given है मेरेको L dash given है मेरेको L बताना है L बराबर हो जाएगा 2L upon मतलब 2 L dash upon 3 और जो L dash है इसकी value मेरेको पता है 20 cm तो जो मेरा answer आ जाएगा वो आ जाएगा 40 upon 3 मतलब 13.3 cm तो आपको जो correct answer इस question का वो हो जाएगा A बहुत बढ़िया next question ले रहे हैं हम लोग need 2016 का और यह question बोल रहा है कि the second overtone of an open pipe एक open pipe का जो second overtone है has the same frequency as the first overtone of the closed broken pipe closed broken pipe के first overtone के बराबर इसकी frequency है और इस closed pipe की जो length है वो कितनी है L the length of the open pipe will be देखो जी सबसे पहले एक ऐसा diagram दिमाग के अंदर बना लेना चाहिए जिससे की imagination clear हो जाए जो open pipe होता है उसका जो fundamental tone होता है वो होता है V upon 2L और second overtone second overtone का मतलब देखो open organ pipe में कौन-कौन से frequencies produce होती है N, 2N, 3N, 4N सारी होती है यह first overtone होता है और यह second overtone होता है इसको मैंने 3 से multiply कर दिया अच्छा अभी जो close organ pipe है इसके लिए मैंने बात करी इसके लिए जो fundamental tone होता है वो N होता है फिर 3N होता है फिर 5N होता है फिर 7N होता है उसका first overtone का मतलब यह हो गया 3N और N की value होती है V upon 4L चलिए जी, V से V कट गया और इस 3 से 3 कट गया और इस से 2 बार कट गया यह close organ pipe की length है और यह open organ pipe की length है मेरे को चाहिए open organ pipe की length है तो open organ pipe की length बराबर हो जाएगी 2 of the length of close organ pipe तो close organ pipe की length किती दिए यह मेरे को L यह मैंने value put कर दी और इस तरह से मुझे answer मिला B बहुत बढ़िया कावले तारीफ एक-एक सवाल बस मेरे साथ साथ में आप लोग देखते जाएए और solve करते जाएए कि देखे sir कैसे कर रहे हैं और definitely मैं आपसे कहता हूँ कि आपका जो examination में question है वो सही होगा the air column closed at both end closed at one end and open at the other end मतलब यह हो गया आपका एक तरफ से closer और एक तरफ से open resonates with a tuning fork when the smallest length of the column is 50 cm यह यहाँ पर मैंने एक tuning fork रखा और आपको बोला गया है कि जब इसमें air column की जो length है वो 50 cm होगी तब आपको resonance सुनाई दे रहा है मतलब यह resonance tube के जैसा question हो गया the next larger length of the column resonating with the same tuning fork is तो जो अगली जो resonance length होगी वो कितनी होगी तो बचो एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि यह closed organ pipe है और closed organ pipe में अगर मैं बात करता हूँ कि पहली बार जो मेरे को resonance length मिलती है अगर वो L है तो next time पे मेरे को तेज आवाज तब सुनाई देगी जब यह length 3L हो जाएगी next मेरे को यह तेज आवाज तब सुनाई देती है जब यह 5L हो जाती है पहली बार अगर 3L पे सुनाई दिया तो अगले पर 3L पे फिर 5L पे फिर 7L पे फिर 9L पे फिर 11L पे ऐसे सुनाई देती है, तो अगर मेरे को पहली वाली लेंथ 50 cm पे तेज आवाज सुनाई दे रही है, या रेजोनेंस हो रहा है, तो अगली तेज आवाज मेरे को 3 x 50 पे सुनाई देगी, मतलब 150 cm पे, यही मेरे को पूचा है, तो मेरा आंसर हो जाएगा A, अच्छा इससे next अ Need 2015 का, the fundamental frequency of a closed organ pipe of length b cm is equal to the second overtone of the open organ pipe at both ends, the length of the organ pipe at both ends will be, देखिए, एक एक टाइप के questions आपको ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, यह profiles ऐसे हैं जो बार-बार repeat होते हैं examination में, उनको अच्छे से देख लेना जरूरी है, fundamental frequency of closed organ pipe, यह closed organ pipe और इसकी length करती मैंने 20 cm, is equal to, इसका तो fundamental tone है, fundamental tone of COP और वो इसके second overtone के बराबर है, second overtone of open organ pipe, तो length of the open organ pipe के है, इसका fundamental tone का मतलब होता है V upon 4L, okay, closed organ pipe का, और इसका second overtone पूछ है, आपको पता है कि open organ pipe में सारी frequencies produce होती, n, 2n, 3n, 4n, 5n, यह fundamental tone होता है, यह first overtone होता है, यह second overtone होता है, fundamental tone के बाद के सभी जो tones होते हैं, उनको overtones करते हैं, यह third overtone होता है, तो हमको बोल रहा है second overtone, second overtone का मतलब हो गया 3n, 3 into n, और n की value पूट कर दूँगा, मैं V upon 2L, इससे यह कर गया, इससे यह कर गया दो बार, अब मेरेको closed की length दी विए 20 cm, तो मैं इसको यहाँ पर मैंने 20 कर दिया, यह बराबर 3 upon L dash, L dash की value हो जाएगी आपकी 2 into 20 into 3, मतलब 100b cm, ओके, so the correct answer is 120 cm, बहुत बढ़िया, इससी तरह से करत-करत अभ्यास के जड़ती होए सुजान, next question है हमारे पास में, the number of possible natural oscillations of air column in a pipe, closed at one end of length 85 cm, whose frequencies lie below 1250 Hz, कहने का मतलब वहा कि एक आपके पास में, closed organ pipe है, एक तरफ से closed है, और इसके अंदर air भरी हुई है, और the number of possible natural, बताना आपको frequencies, इसकी जो length है, वो 85 cm है, और आपको, वो number of natural oscillations बताने हैं, जिनकी frequencies 1250 Hz से कम है, okay, sound की जो velocity है, वो आपको 340 m per second दे रखी है, तो सबसे पहले, इस question को solve करने के लिए क्या करना चाहिए, सोची आप, देखिए, इस question को solve करने के लिए, हमको क्या करना है, सबसे पहले आप देखिए, कि सबसे पहला जो resonance है, वो कितनी length पर बनेगा, क्योंकि ये closed organ pipe है, तो अगर मैं इस closed organ pipe का fundamental tone निकालता हूँ, तो fundamental tone of the pipe अगर निकाला जाएगा, तो वो आएगा V upon 4L, यहां से मेरे को first length मिल जाएगी, जब मेरे को resonance चाहिए होगा, तो V upon 4N कर दूँगा, तो जो V है, इसकी value तो है, मेरे को 340 meter per second given है, एंड अच्छा, जो length है, वो मेरे को given है, तो यहां से मेरे को fundamental frequency मिल जाएगी, तो मैं पहले fundamental frequencies निकाल लेता हूँ, तो V की value है, 340 meter per second, 4 into जो length है, वो 85 centimeter दी हुई है, जब मैं इसको solve करूँगा, तो मेरे को मिलेगा 100 hertz, यह जो 100 hertz है, यह actually fundamental tone है, fundamental tone मतलब पहली बार जो तेज आवास सुने देगी, मेरे को 100 hertz होगी, अच्छा, अब 100 hertz है, और मेरे को 1250 से कम frequency की wave चाहिए, तो मेरे को पता है कि close broken pipe में जो frequencies होती है, वो odd harmonics होते हैं, n, 3n, 5n, 7n, 9n, 11n, तो देखो, सबसे पहले frequency मेरे को 100 मिलेगी, अगली frequency से 3 गुना है, मतलब 300 हो गई, अगली frequency 500, अगली frequency 700, अगली frequency 900, अगली frequency 1100, अगली frequency 1300, मेरे को 1250 से कम चीए थी तो 1250 से कम है यह भी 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 कम है यह जादा हो गई तो कितनी से हैं क्या हो गई 1, 2, 3, 4, 5, and 6 so my correct answer of this question is P बहुत अच्छे, it was a nice question अगला question, if we study the vibration of pipe open at both the ends अगर हम दोनों तरफ से open एक pipe के vibrations को study करते हैं then the following statement is not true इन में से जो सही बात नहीं है वो आपको बताना है all harmonics of the fundamental frequencies will be generated बिलकुल सही बात है, सारे frequencies generated होते हैं and, 2 and, 3 and, 5 and, 7 and, सारे frequencies produce हो रही है pressure change will be maximum at both the ends यह जो दोनों ends है, इन दोनों ends पे क्या बन रहे हैं? anti-nodes और anti-nodes के ओपर pressure change minimum होता है at anti-nodes pressure change is minimum not maximum तो यही गलत हो गया बच्छों और जो गलत है वही सही है अगला दिखते हैं, open end will be anti-node यह बात बिलकुल सही है odd harmonics of the fundamental frequencies will be generated बिलकुल, odd harmonics भी जनरेट हो रही है 3n, 5n, 7n अच्या है समें सारी होते हैं n, 2n, 3n, 4n, 6n सारी जनरेट होती है सारी जनरेट होती है, तो odd भी जनरेट होती है odd भी जनरेट होती है, even भी जनरेट होती है तो यह यह नहीं बोल रहा है कि only odd harmonics of the fundamental frequencies will be generated, हाँ, odd होती है तो odd भी correct है, so the correct answer of this question is B बहुत बढ़ी है next question is a closed rogan pipe closed at one end closed rogan pipe है, जो एक तरफ से बंद है is excited to support the third overtone, ये जो है तीसरे overtone को support कर रहा है it is found that air in the pipe है देखिये, third overtone, मैंने आपको बता रहा है closed rogan pipe में N, 3N, 5N 7N, 9N ये सारी frequencies प्रोड्यूस होती है, ये first overtone है ये third overtone है ये fifth overtone है, sorry ये first overtone है ये second overtone है ये third overtone है ये fourth overtone है अगर मैं harmonics की बात करूँ तो ये third harmonic है ये fifth harmonic है ये seventh harmonic है ये ninth harmonic है तो आपसे पूछा जा रहा है कि third overtone में ये third overtone होगा third overtone में क्या-क्या होगा इसमें seven N प्रोड्यूस हो रहा बच्छो seven N ठीक है न, seven N का मतलब हो गया अगर मैं इसको बनाता हूँ तो सबसे पहले तो ये fundamental tone होता है उसके बाद में ये next condition है जो हमारा first overtone हो गया third overtone में क्या होता है यहाँ पर anti node और यहाँ पर node ही है देखो इसके अंदर एक anti node और एक node था इसमें दो anti node और दो node थी अगले वाले case में obviously तीन-तीन हो जाएंगे और अगले वाले case में चार anti node और चार node हो जाएंगे ठीक है न, क्योंकि ये first overtone है ये second overtone होगा और ये third overtone होगा और आपको third overtone के अंदर पूछा गया है तो इसका answer हो जाएगा four nodes and four anti nodes I think बचो आपको बहुत फाइदा हुआ होगा इस session के साथ में इस प्रगार के और proper sessions के साथ में जोड़े रही है आप APG की दुनिया पर और खूब महनत कीजिए आप जरूर सफल होगे